आप सभी को स्वागत करता हूं आज का इस ब्लॉग में तो फ्रेंड्स आज हम बात करेंगे चेस्ट एक्सरसाइज के बारे में और आज का जो एक्सरसाइज वोगा आज को बहुत हैं तो चलिए इस वीडियो को आप लाश तक देखिए अगर अगरे चानल में ने हैं तो चानल में मेरे जरुर में सब्सक्राइब करें कर लाइक कमेंट में से जरुर करूं अब करेंगें आप करेंगे लॉन वार्म ओफ हमको इस लिए ज़रूरी है जिसे कि हम लोगो स्टाट करते हैं बोड़ी को थोड़ा ख्रीक कर देना चाहिए उसके बाद में लोगा अगर हम एक्सराइज करते हैं तो हमारा जो बोड़ी में थोड़ा पेल होता है वह आपको नहीं होगा तो फ्रेंज तो चलिए हम तोड़ा वार्म ओफ कर लें हैं है कर सब्सक्राइब में है कर दो कर दो करते हैं तो पहला एक्सराइज जो आपको होदा है वो है पूश आप कंपल्सरी आपको तीन शेट लगाना है और हर एक शेट में 15-20 रेक्टेशन आपको लगाना है तो चलिए अब हम करेंगे पहला एक्सराइज जो होगा पूश आप कर दो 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 अब हम करेंगे एक्सराइज नमबर टू जो होगा फ्लाट बेंच बार्बर प्रेस यह अपको तीन सेट करना है और हर एक सेट में अब टागेट के लिए 15 से 20 लगाने के लिए जब भी आप सेट लगाता है हर एक सेट में अपना वेट बढ़ाने के लिए कोशिश करिए और रेपेटिशन आपका कम हो जाएगा उसमें से आपको क्या होना आपका स्रेंट और बोडी का जो पॉम्पिंग वह बहुत आच्छा है आपका तो चलिए अब हम स्टार्ट अचरी कि करेंग और आपका आपका लाएगा है झाम आब।ब अब हम करेंगे तीन नमर एक्सरसाइज जो होगा बाटरफ्लाय तो चलिए एक्सरसाइज भी हम तीन चट करेंगे और हर एक्सरसाइज में 20-25 एक्सरसाइज लगाना है मीडियों बोट में अब हम करेंगे फोर्थ नमर एक्सरसाइज जो होगा प्लाट डंबल फ्रेस तो यह एक्सरसाइज भी आपको चारशेड लगाना है और हर एक्सरसाइज में आपको 12-15 एक्सरसाइज लगाना है थोड़ा हैपी ओट के साथ बथएभाना है, अब एक्सरसाइज लगाना है प्ड़ा है जा को ltऴ में भी अव्झा मां सबस्टने जाना है और है ल़ा हैं प्बाड़ बट प्प्त हैं करेंग अना फिर intellect एक्सराइज एक्सरा स्बस्ट 이제 है अब हम करेंगे फाइफ नमबर एक्सरसाइज जो होगा इंक्लाइन बारबर फ्रेस ये एक्सरसाइज आपको तीन शेड लगाना है और हर एक शेड में आपको बारा से पंदरा रेप्टेशन लगाना है अपर में आपका बारबर टच नहीं होना चाहिए बस चलिए एक शेड हम स्टार्ट करते हैं जब भी आप बारबर पकड़ेंगे इंक्लाइन बेंच प्रेस मानने के लिए तो आपको आपका जो डिस्टांस है आपका शोल्डर साइड से दो से चार उंगली बाहर रखिए फिर आप एक्सरसाइज करिए ज्यादा वाइड नहीं लेना है अगर ज्यादा हम वाइड लेंगे तो हमार जो राप्टेशन है वो अन्बालांस होगा तो चली स्टाप के पर है इंकलाइड बारबर प्रेस्ट अगर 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 को अपना चेस्ट में तस नहीं करना है जैसे आप देख रहे हैं दूर में अपना राट को अब रखके एक्सरसाइज करा देए अब हम करेंगे शिक्स नमबर एक्सरसाइज जो होगा डंबल फ्लाट बेंच पूल अगर तो चली यह एक्सरसाइज हमको तीन चट करना है और हर एक्सरसाइज में पंदला राट प्रेटेशन लगाना है थोड़ा हेबी वोट के साथ जो आपका इनर चेस्ट का बेनिफिट करेगा बहुत सारा तो चलिए एक्सरसाइज हम स्टार्ट करते हैं डंबल फूल अबर तूड़ा क्या मरा को पिछे ले जाते ताकि आपको आपको अब हम करेंगे सेवेंथ नमबर एक्सरसाइज जो होगा डीक्लाइन बार्बर फ्रेस ये एक्सरसाइज आपको तीन शेट लगाना है और हर एक्सरेड में 20 रैप्टिशन लगाना है भले आप वीडियो में लगाए भले आप लाइड वोड में लगाए लेकिन आपको 20 रैप्टिशन लगाना जरूरी है तो चलिए ये एक्सरसाइज हम स्टार्ट करते हैं जब दूर्ट ये एक्सरसाइज करें तो अपना बापल जो है वह और लोड चेश्ट करें थोड़ा से उपन में रखें तस नहीं हुना चीए फिर आफ कंटीनु एक्सरसाइज करें इस रेप्टिशन लगाने हैं आपको या रखेंगा कि यह था आज का एक्सरसाइज का विडियो जो आपके सामने में ने पर्फूम किया अगर आपको मेरी वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें लाइक और कमेंट जरूर करें फिर मिलेंगे हम नेक्स वीडियो में और एक नया कंड़न लेंके आपके समने जरूर आएंगे तब तब के लिए थांक्यू सो मच फिर मिलेंगे हम नेक्स वीडियो में तब तब बाई बाई